ये कभी मर गई है, यहीं सोती थी, पानी बिना खाने बिना मर गई।
जितना लोग होगा ना इधर, जितना लोग सोया होगा पुल के नीचे हो या बिहार के किसी जगहों पर सोया हुआ हो, पुल के नीचे या ट्रेन के बोगी में जो बाथरूम के पास बैठकर जाने वाले लोग होते हैं, उनकी जाति आप पूछ करके देखिएगा, आपको पता चलेगा कि वो कौन से जाति है। ना कोई उसमें भूमिहार मिलेगा, ना कोई ब्राह्मण मिलेगा, ना उसमें तिवारी मिलेगा, ना ही मिश्रा मिलेगा। यहाँ जितने लोग सोए हुए ना, दावा के साथ कह रहे हैं, दिखा दीजिए एक बार नितिन, और एक बार इनकी जाति आकर के आप पूछ करके देखिए साहब, आपको पता चलेगा कि ये कौन से जाति से आते हैं, कौन जात है, हम ही पूछ रहे हैं।
धैकार बसबोर है, सुपा बनाते हैं।
सुपा उपा बनाते हैं, डोम कहा जाता है ना। यहाँ पे कोई व्यक्ति सोया हुआ है, इनके बच्चा को कोई चोरी करके लेके चला जाए, यहाँ कोई सोया हुआ है और कोई फालतू पागल ड्राइवर आ करके इनके बच्चे को रौंद कर चले जाए, इसकी जवाबदेही कौन लेगा? कौन आदमी आएगा? क्या इनको पैसा मिल जाएगा? सड़क पे दुर्घटना होने पर इनका पैसा मिल जाएगा? नहीं मिलेगा। अगर किसी नेता मंत्री के बेटा की दुर्घटना होती है तो उसको पैसा मिल जाता है, लेकिन अगर कोई गरीब आदमी का बेटा का एक्सीडेंट अगर सड़क के किनारे हो जाए तो उसका पैसा कभी नहीं मिलेगा। वो कितना बार ऑफिस का चक्कर लगाते रह जाएगा, लगाते रह जाएगा, लेकिन उसको पैसा नहीं मिलेगा। आपको पता है कि प्रतिदिन कितना लोग भूखे सोता है? आपको कुछ नहीं पता है। 18 करोड़ लोग भारत के ऐसे हैं जो प्रतिदिन भूखे सोते हैं। इसकी जवाबदेही कौन लेगा? जातीय जनगणना हो रहा था तो बहुत सारे लोगों को दिक्कत हो रहा था। दिक्कत इसलिए हो रहा था, वे लोग कह रहे थे कि आरक्षण नहीं मिलनी चाहिए और जातीय जनगणना नहीं होनी चाहिए। 500 करोड़ रुपया जो लगाया जा रहा है ये नहीं लगना चाहिए, अगर लगेगा तो बिहार बर्बाद हो जाएगा, बिहार का पूरा पैसा बर्बाद हो जाएगा। हम अभी एक पुल के नीचे हैं। ये पुल है पटना आर ब्लॉक से स्टेशन को जोड़ने वाली ओवरब्रिज है। ओवरब्रिज थोड़ा नितिन दिखा दीजिएगा ऊपर में, और यहाँ दिखा दीजिए कि इसके नीचे कितने लोग ऐसे हैं जो सोए हुए हैं, जिनके पास आज भी घर नहीं है। और ये लोग कहते हैं कि क्यों, आखिर क्यों जातीय जनगणना होनी चाहिए। हम अभी बात नहीं करेंगे कि इनकी जाति क्या है, इनकी धर्म क्या है, ये कौन से मजहब से आते हैं, लेकिन हम एक बार दिखाएंगे कि कितने लोग ऐसे हैं जो पटना के फ्लाईओवर के नीचे नहीं बल्कि पूरे देश के फ्लाईओवर के नीचे सोते होंगे। और सोने वाले लोगों की अगर जाति पूछ लीजिएगा ना तो सच कह रहे हैं कि आपके पैरों तले जमीन खिसक जाएगा। ये सच्चाई है। इनकी जाति अगर आप पूछ लीजिएगा ना, हम पूछेंगे भी, लेकिन एक बार सारा लोग का दिखाएंगे तस्वीर कि कितने लोग सोते हैं। थोड़ा सा करीब आकर के, हमारा फेस इंपॉर्टेंट नहीं है। इधर जो भाई लोग सोए हुए हैं, ये छोटे छोटे भाई जो भारत के भविष्य हो सकते हैं, जो बिहार के भविष्य हो सकते हैं, इन लोगों का तस्वीर दिखाते चलिए और इन लोगों को बताइए थोड़ा बिहार के जो लोग हैं जो विरोध कर रहे थे, जो देश के लोग हैं जो विरोध कर रहे हैं कि जातीय जनगणना नहीं होनी चाहिए, उन लोगों को दिखाने की बहुत ज़रूरी है। ये लोग कहते हैं कि बिहार का विकास जातीय जनगणना करने से नहीं होगा, देश का विकास जातीय जनगणना करने से नहीं होगा। एक बार इनकी जाति आकर के आप पूछ करके देखिए साहब, आपको पता चलेगा कि ये कौन से जाति से आते हैं, कौन से धर्म से आते हैं, इनकी मजहब क्या है, ये राम को मानते हैं या हनुमान को मानते हैं या किसको मानते हैं। आप आदि पुरुष का विरोध कीजिए, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन जातीय जनगणना हो रहा था तो आपको खलबली हो रहा था, इनसे पूछ दें, आपको विश्वास हो जाएगा कि ये कौन सी जाति से आते हैं। भैया एगो सवाल है, पूछ लें, क्या नाम है आपका?
विष्णु।
जाति क्या है आपकी?
जाति का है, मांगते हैं खाते हैं।
ना कौन जात है, हम ही पूछ रहे हैं।
धैकार बसवोर हैं।
बसखोर मतलब बांस सुपा उपा बनाते हैं।
हाँ, बाँस सुपा सुपा बनाते हैं।
कुल मिला के कहा जाए तो हम लोग के तरफ में डोम कहा जाता है ना। ठीक, ये देख लीजिए, हम इधर जितना लोग होगा ना, जितना लोग होगा, दावा के साथ कह रहे हैं कि हरे इधर जितना लोग होगा ना, इधर जितना लोग सोया होगा, पुल के नीचे हो या बिहार के किसी जगहों पर सोया हुआ हो, पुल के नीचे या ट्रेन के बोगी में जो बाथरूम के पास बैठ कर जाने वाले लोग होते हैं, उनकी जाति आप पूछ करके देखिएगा, आपको पता चलेगा कि वो कौन से जाति है। ना कोई उसमें भूमिहार मिलेगा, ना कोई ब्राह्मण मिलेगा, ना उसमें तिवारी मिलेगा, ना ही मिश्रा मिलेगा। यहाँ जितने लोग सोए हुए ना, दावा के साथ कह रहे हैं, दिखा दीजिए एक बार नितिन, और बताइए इन लोगों को, जो लोग विरोध करते हैं उनको दिखाने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है कि इनकी जाति क्या है। ये दूसरे भाई साहब, इनसे पूछ लेते हैं। ए भैया, एगो सवाल पूछें, आपकी जाति क्या है, कौन जात है आप?
यादव बोलन बुसर धैकार।
यादव। यादव है, जादव है। इधर आ जाइए, और भी बहुत सारे लोग हैं, इन लोगों से पूछ लेते हैं। इन लोगों को दिक्कत हो जाता है। जो लोग कहते हैं ना कि जातीय जनगणना में 500 करोड़ रुपया, बाप रे, बिहार को बर्बाद किया जा रहा है, 500 करोड़ रुपया क्यों लगाया जा रहा है, ये भैया से पूछ लेते हैं। ए भैया, मच्छर उच्छर नहीं लग रहा है जी?
अरे भैया,
एगो सवाल पूछें,
अरे भैया बस।
एगो सवाल है थोड़ा सा, कौन जात है खाली इतने बता दीजिएगा, कौन जात है आप? हैं? ए भैया, कौन जात है? नहीं बताइएगा, आप बताइएगा।
अरे भैया जाइए भैया।
देखिए, दिक्कत इस बात का नहीं है, ये लोग नहीं बता रहे हैं, सोए हुए हैं, किसी को डिस्टर्ब करना हमारा मकसद नहीं है, लेकिन हमारा मकसद ये है कि उन लोगों को बताना बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। जो लोग कहते हैं कि जातीय जनगणना नहीं होना चाहिए, 500 करोड़ रुपया नहीं लगाना चाहिए, अरे भाई साहब, यहाँ कितना का पुल गिर जाता है, यहाँ कितना बड़ा मंदिर में घोटाला हो जाता है, पूरा गर्भगृह में सोना का परत लगाना होता है, आप वहाँ पे पीतल लगा देते हैं, वहाँ दिक्कत नहीं होता है। सरदार पटेल के लिए 33,000 करोड़ रुपया लगा दीजिएगा, इतना करोड़ रुपया लगा दीजिएगा, आप कहाँ कहाँ लगा देते हैं लोग, कोई दिक्कत नहीं होता है। अगर यहाँ जाति गिना जाता है तो आपको दिक्कत हो जाता है। इधर भी आ जाइए, रोड के उस साइड भी दिखा देते हैं, यहाँ तो बहुत कम लोग हैं, आपको दिखाएंगे ना, बिहार के ऐसा कोई जिला नहीं होगा, 38 जिला में ऐसा कोई जिला नहीं होगा जहाँ फ्लाईओवर हो और उस फ्लाईओवर के नीचे जो लोग सोते हैं उनकी जाति पूछ करके आइए। यो OBC, SC, ST, minority के अलावा आपको एक आदमी शायद नहीं मिलेगा। हो सकता है आप स्क्रिप्टेड वीडियो बनाइएगा तो आपको मिल जाएगा। यहाँ ये भाई साहब से पूछेंगे, ये भाई साहब से पूछेंगे, महिलाओं से बात इस समय नहीं करेंगे। ए भैया, गुस्सा नहीं ना होइएगा, एगो बात पूछें, क्या नाम है आपका?
क्या है?
क्या नाम है?
हमारा नाम है फागुन नाम है।
हाँ, फागुन।
हाँ,
कौन जात हैं आप?
बसोर धरकार हैं।
बसहोर।
हाँ।
चलिए, बसहोर धरकार, आप सुन लिए ना जाति इनकी। इधर भी है एक आदमी चाचा है, सोए हुए हैं, इनसे पूछ लेते हैं एक बार। ए चाचा, आइएगा, थोड़ा करीब आइएगा।
कौन जात हैं आप?
जात के बनमेश धैकार हैं।
धैकार है ना?
हाँ।
यहाँ जितने भी लोग हैं मैक्सिमम लोग धैकार हैं। मतलब कि कहा जाए तो ये लोग बांस सूप देवली का काम करते हैं, यानी छठ में जो सबसे इम्पोर्टेंट काम होता है ना, जो सूपा मिलता है, जो आपको अर्घ देने के लिए सामान होता है, वो सूप होता है और उसका ये लोग व्यवसाय करते हैं। यहाँ कहा जाए बिहार में तो डोम जाति के लोग ये है, कहना नहीं चाहिए लेकिन कह रहा हूँ, आप लोगों को समझना चाहिए कि जातीय जनगणना होता तो इन लोगों को पता चलता कि इनके पास कितनी संख्या है और संख्या के हिसाब से इनको भागीदारी मिलती, चाहे वो विधानसभा के अंदर की बात करें, चाहे वो लोकसभा के अंदर बात करें, या इनकी ज़मीन की बात करें, यहाँ इनकी शिक्षा की बात करें, हर एक चीज़ इनको मिलता। लेकिन आप लोग को आपत्ति हो जाता है कि जातीय जनगणना क्यों हो रहा है। साहब हमको इस बात का डर लगता है ना कि आपको इस बात का डर होगा कि आपकी संख्या हो सकता है कहीं कम होगी या ज़्यादा होगी तो आपको जो मलाई मिल रहा है वो मलाई नहीं मिलेगी, इस बात का डर होगा। इसीलिए अब आते हैं कि ये पुल पुलिया बनाना बिहार का विकास नहीं हो सकता है। हम नहीं मानते हैं कि पुल पुलिया बना दीजिएगा तो बिहार का विकास हो जाएगा। अगर पुल पुलिया बनाने से बिहार का विकास हो जाता तो शायद ये लोग पुल के नीचे नहीं सोते, ठीक है। और सबसे बड़ा बात, जो लोग कहते हैं नेता लोग, मंत्री लोग आकर के कि हमने बिहार का विकास किया है, 17 सालों में हमने बिहार को बहुत अच्छा राज्य बना दिया है, या 40 सालों में बिहार को बहुत अच्छा बना दिया है, देश को बहुत अच्छा बना दिया है। हमारे देश के एक प्रधानमंत्री है, हमारे देश के नहीं आपके भी प्रधानमंत्री हैं, नरेंद्र दामोदर दास मोदी। उन्होंने कहा था कि 2022 जो आएगा ना, तो 2022 के 15 अगस्त से पहले जब अमृत महोत्सव मनाया जाएगा तो उस समय भारत के एक एक आदमी के पास में घर होगा, कोई भी आदमी सड़क के किनारे नहीं सोएगा। आपको पता है कि प्रतिदिन कितना लोग भूखे सोता है? आपको कुछ नहीं पता है। 18 करोड़ लोग भारत के ऐसे हैं जो प्रतिदिन भूखे सोते हैं, आपको कुछ नहीं पता है। लगभग 68 कुंटल 76,805 टन खाना बर्बाद होता है भारत में। और पूरे विश्व की बात करें ना तो 80 करोड़ लोग भूखे सोते हैं। और रोज एक्सीडेंट पता है, 18 लोग रोज एक्सीडेंट से प्रति घंटा भारत में मरते हैं सड़क के किनारे सोने से। अब समझिए ना, यहाँ पे कोई व्यक्ति सोया हुआ है, इनके बच्चा को कोई चोरी करके लेके चला जाए, यहाँ कोई सोया हुआ है और कोई फालतू पागल ड्राइवर आ करके इनके बच्चे को रौंद कर चले जाए, इसकी जवाबदेही कौन लेगा? कौन आदमी आएगा? क्या इनको पैसा मिल जाएगा? सड़क पे दुर्घटना होने पर इनका पैसा मिल जाएगा? नहीं मिलेगा। किसी नेता मंत्री के बेटा की दुर्घटना होगी, माफी चाहेंगे, ऐसा नहीं होना चाहिए, हम ऐसा नहीं बोलना चाहते हैं, लेकिन बोल रहे हैं कि अगर किसी नेता मंत्री के बेटा की दुर्घटना होती है तो उसको पैसा मिल जाता है, लेकिन अगर कोई गरीब आदमी का बेटा का एक्सीडेंट अगर सड़क के किनारे हो जाए तो उसका पैसा कभी नहीं मिलेगा। वो कितना बार ऑफिस का चक्कर लगाते रह जाएगा, लगाते रह जाएगा, लेकिन उसको पैसा नहीं मिलेगा। ये भैया हम उसी समय से बोल रहे हैं, रिपोर्टिंग कर रहे हैं, लेकिन ये भैया हमको बुला रहे हैं कि आइए भैया आपसे कुछ बात करना है। हाँ बोलिए।
बुढ़िया वहाँ पर डेट हुआ है अभी रात में 5 बजे।
आज अभी एक, अच्छा
देखिए वहाँ पर कोई एक आदमी तक नहीं है, ना उसको देखने वाला ना कोई ताकने वाला। हो देखिए वहाँ पर सुताया गया है वह कफन पर। हो देखिए, हाँ आगे में हो देखिए जो वो बैठे हैं ना, उसको आगे में देखिए, उस बुढ़िया का कोई नहीं है, लवासदारी ना कोई नहीं है, उसको कोई देख रहा है ना कोई ताक रहा है।
आगे में, हाँ
बताइए वो गरीब कहाँ जाएंगे हम लोग।
ये कभी मर गई है, कोई नहीं है।
वो मर गई है, उसको देखने वाला कोई नहीं है। कितना उम्र है उनका?
उनका होगा अभी 70-80 होगा।
70-80 बरस।
हाँ, यही सोती थी, पानी बिना खाने बिना मर गई, हाँ, भूखे।
और रोज यहीं सोती थी, भूखे मर गई।
कौन इसको देने वाला है, कौन पूछने वाला है?
नेता मंत्री सबका नाम सुन के क्या दिमाग में आता है आप लोगों को?
तो का आप दिमाग में लगाया जाए, आप ही बताइए। हैं, भूखे मर रही है, मर गई भूखे प्यासे, अब किसको कहा किया जाए?
आप लोग अपना अपना बाल बच्चा को अच्छा से खिला पिला लेते हैं आप लोग?
हाँ सर,
आप लोग अपने बाल बच्चा को अच्छे से खिला पिला लेते हैं?
कहाँ से खिला पिलाएंगे, जो कमाई रहेगा तभी ना।
हाँ, भाई लोग हमको बता रहे हैं कि एक आदमी का डेथ हो गया है। ये सोचने वाली बात है। हम अभी बात ही कर रहे थे, उसी डेटा पे बात कर रहे थे कि भारत में प्रतिदिन 18 करोड़ से 20 करोड़ लोग भूखे सोते हैं और प्रतिदिन लोग मर जाते हैं भूख से, लेकिन इसको देखने वाला कोई नहीं है। देश का प्रधानमंत्री कपड़ा बदलने में व्यस्त है। देश के प्रधानमंत्री अगर कोई व्यक्ति उनके खिलाफ आवाज़ उठाता है तो उसे जेल में डालने में व्यस्त है। NRC CAA में आपको याद होगा कि एक लड़की जो 11 साल की थी उसको किस तरह से देशद्रोह का मुकदमा दर्ज किया गया, उसके ऊपर में NSA लगाया गया और बताया गया कि ये लड़की जो भाषण दे रही है, जो नाटक कर रही है, इससे हमको आपत्ति है और उसको जेल में डाल दिया गया था। लेकिन यहाँ कई ऐसे लोग हैं जो सच्चाई के लिए आवाज़ उठाएंगे। हाँ ठीक है, ठीक है, ठीक है, जा रहे हैं हम, देख लेंगे। बताइए, ये लोग बता रहे हैं कि कहाँ पे कोई व्यक्ति मरा है। भारत के प्रधानमंत्री कपड़ा बदलने में व्यस्त रहते हैं, भारत के प्रधानमंत्री गरीबों की आवाज़ को दबाने में व्यस्त रहते हैं। भारत के प्रधानमंत्री के खिलाफ अगर कोई लड़की गाना गा देती है, कह देती है कि बाबा जो चौकीदार है देश के वो चोर है, तो उनको आपत्ति हो जाता है। उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री के बारे में कहा जाता है कि उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री बहुत अच्छे हैं और उन्हीं के राज्य में अगर उनके खिलाफ कोई लड़की गाना गा देती है तो उसके पति को जॉब से बेदखल कर दिया जाता है। देश में ऐसी स्थिति हो गई है कि कोई आदमी किसी के खिलाफ में आवाज़ उठा रहा है तो उसकी आवाज़ को दबाने की पूर्णतः कोशिश की जाती है। ये कहाँ से सही है? लोकतंत्र का मतलब ये होता है कि जनता के लिए जनता का सेवक होना चाहिए, लेकिन यहाँ जनता की बात कोई नहीं करता है, कोई नहीं सुनता है। गरीब भूखे मर जाए कोई फर्क नहीं पड़ता है, अमीर के बेटा को कुछ नहीं होना चाहिए। विधायक, मंत्री, सांसद अमीर का बेटा बनना चाहिए। जो नेता है वो चाहते हैं कि उनका बेटा सब कुछ बन जाए, लेकिन क्या गरीब लोग अपने बेटा को गरीब बनने देना चाहते हैं? भारत के लोगों को ये जानना चाहिए, भारत के लोगों को ये मानना चाहिए और उन लोगों को मुखरता से जो भी उनके विधानसभा के विधायक आते हैं, जो भी उनके पंचायत से मुखिया आते हैं, जो भी उनके शहर से जो मेयर आते हैं, उनके आंखों में आंख डाल करके सवाल करना चाहिए।
इसके बारे में पूछा जाएगा।
ये हाँ, ठीक ठीक ठीक, चलिए, बहुत बहुत धन्यवाद।